नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहां पे मैं आप सभी के साथ बात करने वाला हूं Tata Steel के स्टॉक के बारे में। हालांकि खबर कोई ज्यादा बड़ी नहीं है, लेकिन एक बड़ी फर्म, बड़ी ब्रोकरेज हाउस इस स्टॉक को लेकर पॉजिटिव होते हुए दिख रहे हैं, उसी के ऊपर अपडेट है। और Tata Steel अगर आपके पास शेयर है तो क्या करना चाहिए इसके बारे में अपनी साइड से भी बताऊंगा। देखिए, वैसे तो अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो आपने देखा होगा मैंने Tata Steel को लेकर कल भी एक वीडियो बनाई थी जहाँ पे पूरे मेटल काउंटर्स को कवर करा था, चाहे वो Hindalco हो, Tata Steel हो या फिर आपके लिए वेदांता हो। इन्हीं तीन स्टॉक्स पे मैं मैक्सिमम बात करता हूँ। Tata Steel की बात करें तो हमने नॉर्मली इस स्टॉक को लेकर ये कह रखा है कि भाई अभी ये स्टॉक नो ट्रेड जोन में है ट्रेडिंग के हिसाब से। ऐसा क्यों कहा है? क्योंकि अगर आप इस स्टॉक के मूवमेंट को नापने की कोशिश करें एंड देखने की कोशिश करें तो एग्जैक्टली ये स्टॉक क्या करता है, अभी 111 पे प्लेस था कल, अभी तो हालांकि आज 109 का लो लगा है स्टॉक ने। स्टॉक में आप कोई एसएल नहीं रख सकते, आपका जो एसएल बनेगा वो एग्जैक्टली 105 और 107 पे बनेगा मिनिमम एसएल। 111 से अगर आप 107 पे रखते हैं, 4 पॉइंट का एसएल मुझे लगता है बिल्कुल भी आपकी रिस्क रिवॉर्ड के फेवर में नहीं आएगा, क्योंकि टारगेट आप मैक्सिमम देखेंगे तो आपको दिख पाएगा 113, 115, तो 4 रुपए का मैक्सिमम टारगेट आ रहा है और 4 रुपए का स्टॉप लॉस मैं नहीं रख पाऊंगा, तो इसलिए मैं तो कह देता हूं नो ट्रेड जोन। लेकिन ये ट्रेडिंग की बात है, बात करें अगर इन्वेस्टिंग की तो यहां पे ब्रोकरेज हाउस Jefferies, आपने नाम सुना होगा अगर आप शेयर बाजार में काम कर रहे हो तो। इनका काम क्या होता है पहले मैं बता दूं जो बिगनर्स हैं। जैसे शेयर बाजार में ना हर एक चीज पे कंपनियां अपनी रिपोर्ट निकालती हैं, ब्रोकिंग कंपनीज। अब Jefferies भी उनमें से एक दिग्गज ब्रोकिंग कंपनी है जो क्या करती है, रिपोर्ट निकालती है, कभी निफ्टी पे, कभी बाजार पे, कभी जीडीपी पे, कभी पूरी इंडिया की इकोनॉमी पे या किसी भी वर्ल्ड की इकोनॉमी पे, किसी भी कंट्री की, और कभी कभार स्टॉक्स पे। अभी यहां पे इन्होंने स्टॉक्स पे कोई अपनी टिप्पणी तो नहीं, बट हाँ इन्होंने अपनी पोर्टफोलियो को लेकर कुछ जरूर बोला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Jefferies ने यहाँ पे Zomato को तो भाई छोड़ दिया है, मतलब Zomato को नहीं खरीदेंगे हम, Zomato को छोड़ दिया है और उसके बदले दो मेटल स्टॉक्स उठा लिए हैं, प्लस कहीं और भी एडिशन करा है। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूं और समझाने की कोशिश करता हूं कहां कहां Jefferies बुलिश होते हुए दिख रहे हैं। डिस्क्लेमर देना चाहता हूं, यहां मेरी पर्सनल कोई एडवाइस नहीं है, और वैसे भी मैं आजकल बोल कुछ रहा हूं, आप लोगों को कुछ लग रहा है। अब मेरे पास आज एक कमेंट आया कि हाँ आपने मुझे यस बैंक पे 24 रुपीस पे बाय रिकमेंडेशन दिया और अभी आप कह रहे हो कि मैं कभी भरोसा नहीं रखा यस बैंक पे। आप मेरी कोई भी वीडियो उठा के देख लो जो यस बैंक से रिलेटेड हो, अगर मैंने कभी भी आपसे कहा हो कि मैं इस स्टॉक को अपनी इन्वेस्टमेंट राय देता हूं, मैं इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट की राय देता हूं या मैं खुद करता हूं, मैंने कभी नहीं कहा होगा। मैं हमेशा यही कहता हूं मेरे पास बहुत अच्छे अच्छे विकल्प हैं, बट ठीक है कभी कभार मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है, बट ये मैं समझ पा रहा हूं कि इस समय मिसअंडरस्टैंडिंग चल रही है। चलिए अभी आते हैं वापस Zomato की रिपोर्ट पे। तो देखिए, while re, आ, While reshuffling its India model portfolio, global brokerage firm Jefferies exited, exited Zomato and added two new metal stocks. ठीक है जी, Zomato से एग्जिट लिया है, दो मेटल स्टॉक्स ऐड करे हैं। कौन कौन से? पहला Tata Steel, दूसरा Hindalco। और Hindalco हमारी भी लिस्ट में रहा है। आपको मैं बता दूं अंडर 500 स्टॉक में मैंने आप लोगों के कहने पे, जब आपके कमेंट आए भाई एक ऐसी वीडियो बनाओ जहां पे अंडर 100 रुपीज हो और स्टॉक का प्राइस अंडर 100 हो और हम निवेश कर सकें, क्योंकि हम महंगे स्टॉक्स नहीं लेते और मैं ज़्यादातर महंगे स्टॉक्स ही रिकमेंड करता हूँ। तो मैंने आपके लिए ढूंढे पर मुझे 100 रुपए के अंदर ज़्यादा अच्छे नहीं दिखे, तो मैंने 500 के अंदर लाए, जिसमें 380 पे मैंने Hindalco रिकमेंड करा, 480 से 500 के टारगेट पे। 480 तो आपने देख ही लिया है, 500 भी आ ही जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पे इन्होंने और भी कुछ बोला है, मैं आपको बताना चाहूंगा। Stating that the impact of rising rates on market valuation seems priced in, Jefferies said. The China opening up theme has gathered momentum, which is good for DM to EM shift and India flows. We deploy our recently raised cash in the model portfolio into metals. Additionally, we shifted weight from Bharti, Zomato, Maruti into L&T, Reliance and banks. Jefferies equity analyst Mahesh Nandurkar said. तो ये कहीं ना कहीं इन्होंने कहा है, इन्होंने Zomato, मारुति और भारती Airtel में से पैसा निकाला है, L&T, Reliance और बैंकों में पैसा लगाया है। मैं आपको बताना चाहूंगा, प्लस मेटल्स में भी, मेटल्स में Hindalco एंड Tata Steel। मैं आपको बताना चाहूंगा कुछ लगभग लगभग इन्होंने जो पैसा लगाया है, एक तो भारती Airtel से निकाला है, तो L&T का, L&T Larsen and Toubro पे बुलिश है। इन्होंने कहा है कि हमें केपेक्स थीम अच्छी लगती है, केपेक्स साइकिल अच्छी दिखती है और हमें लगता है अभी ये चलेगा, तो ये L&T पे बुलिश है, ये Reliance पे बुलिश है, O T C, O two C business को लेकर, तो ये सारी इनकी अभी की रिसेंटली पिक्ड है। और बैंकिंग में इन्होंने SBI और इंडसइंड बैंक जो कि ऑलरेडी इनके पास थे, बट इन्होंने और ज्यादा खरीदा है, वेटेज बढ़ाया है, तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए अपडेट है। बाकी ये IT, health care and telecom stocks को लेकर भी अंडरवेट है। हालांकि IT को लेकर मैं आपसे कंटिन्यू कहता हूं, मुझे अच्छे लगते हैं, बट यहां पे क्लियरली मैं आपको बता रहा हूं ये अंडरवेट है IT, health care and energy stocks को एंड टेलीकॉम स्टॉक्स को लेकर ये थोड़ा सा अंडरवेट दिख रहे हैं इस समय। तो ये ओवरऑल आपके लिए Jefferies की तरफ से एक पोर्टफोलियो थी जो मैंने आपके साथ शेयर करी। होप आपको वीडियो समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.